हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आरके क्लासेस में। दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग भारत में खनिज संपदा को देखेंगे। यह पहला अध्याय है। आप सभी तथ्यों को समझने की कोशिश करें, साथ ही नोट्स बना लें। निश्चित ही एग्जाम में इससे प्रश्न पूछे जाते हैं और आजकल तो काफ़ी ज़्यादा ही पूछे जाते हैं। सिलेबस के हिसाब से हमें भी बदलना आवश्यक है। दोस्तों, अगर आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकन को दबा दें। आइए देखते हैं भारत में खनिज संपदा। देखें, ये अपना देश भारत है। ये देखें पूर्वी घाट, ये पश्चिमी घाट, और यह जो पूर्वी घाट है यह क्षेत्र रावा अपतट कहलाता है और पश्चिमी घाट की तरफ ये क्षेत्र जो है मुंबई हाई। जानते हैं इन क्षेत्रों के बारे में। देखें, भारत में खनिज संपदा के मामले में भारत एक समृद्ध देश है। भारत में धात्विक, अधात्विक और ऊर्जा खनिज पाए जाते हैं। तीनों प्रकार के धात्विक, अधात्विक और ऊर्जा खनिज। समुद्र संसाधनों के भी यहाँ भंडार हैं। देशों के आसपास स्थित समुद्रों पर अधिकार देने के लिए उन्नीस सौ बिरासी में संयुक्त राष्ट्र देशों ने समझौता किया, जिसे UNCLOS कहा गया। देखें, ये देश है, इसके आसपास के जो समुद्री क्षेत्र है वहाँ अधिकार देने के लिए उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में यूएन ने एक समझौता किया, जिसे अनक्लोज कहा गया। इसके तहत तीन तरह की सीमाएँ निर्धारित की गई। कितने तरह की? तीन तरह की सीमाएँ निर्धारित की गई और 200 मील 200 मील दी गई। इसे और अच्छे से समझते हैं, आइए देखते हैं। तट के समीप स्थित छिछले सागर को अपतट या ऑफशोर कहा जाता है। जैसे यह तट है, इसके समीप जो छिछला सागर, कम गहरा सागर है, उसे अपतट कहा जाता है। भारत अपने आधार रेखा से 200 समुद्री मील तक के अपतटीय क्षेत्र के संसाधनों का उपयोग कर सकता है।
भारत 200 मील तक के अपतटीय क्षेत्र के संसाधनों का उपयोग कर सकता है अपने आधार रेखा से। आधार रेखा को देखिए इस प्रकार समझते हैं। यह जो पश्चिमी घाट एवं पूर्वी घाट है, यह बिल्कुल एकदम ऐसा नहीं है जैसा इस चित्र में बन रहा है, बल्कि यह इस प्रकार से तो कहीं दूरी 200 मील की कम होगी, कहीं ज़्यादा होगी, चूँकि यह एक सीधी रेखा में नहीं है, इसलिए इसके लिए एक आधार रेखा मान लिया गया है। यहाँ से 200 मील तक जो अपतटीय क्षेत्र है और उसमें जो मौजूद संसाधन है, भारत उसका उपयोग कर सकता है। देखें, अपतटीय खनिज संसाधन के भंडार होते हैं। जो अपतटीय क्षेत्र है, यह खनिज संसाधन का यहाँ पर भंडार होता है। देश के अधिकतर पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस का उत्पादन अपतट क्षेत्र से ही होता है। ये जो क्षेत्र है, यह क्षेत्र इन्हीं क्षेत्रों से अधिकतर पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस का उत्पादन होता है। देखें आप, जैसे कि बम्बई हाई जो है, अपतटीय क्षेत्र से देश का 60 प्रतिशत, साठ प्रतिशत से भी ज़्यादा पेट्रोलियम उत्पादन होता है अकेला बम्बई हाई से। यहाँ पर है बम्बई हाई, यहीं अकेले से 60 प्रतिशत पूरे देश का तेल जो है, पेट्रोल जो है उत्पादित होता है। और वहीं आंध्र प्रदेश का रावा तट भी पेट्रोलियम का भंडार है। आंध्र प्रदेश का जो रावा तट है, यहाँ पर भी पेट्रोलियम का भंडार है। एक तो बम्बई हाई में है, जिससे कि हम लोग को 60 परसेंट मिल जाता है पूरे देश का, और ये है आंध्र प्रदेश रावा तट। आगे देखते हैं, पेट्रोलियम के साथ साथ प्राकृतिक गैस भी अपतटीय क्षेत्रों से ही प्राप्त होता है। पेट्रोलियम के साथ साथ प्राकृतिक गैस भी अपतटीय क्षेत्रों से प्राप्त होता है। जहाँ पेट्रोल पाया जाता है उसी के ऊपर में जो है प्राकृतिक गैस रहता है। आगे बढ़ते हैं, अपतटीय क्षेत्र के खनिजों पर केंद्र सरकार का अधिकार होता है, इसलिए इन खनिजों के राज्यों के खनिज उत्पादन के साथ नहीं जोड़ा जाता। देखें कि यह जो अपतटीय क्षेत्र है, मान लेते हैं आंध्र प्रदेश का रावा तट, तो यहाँ से जो खनिज उत्पादित होंगे वह उस पर अधिकार होगा किसका? सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्र सरकार का। और इसलिए जो है यहाँ से उत्पादित होने वाले खनिज को राज्य सरकार द्वारा उत्पादित खनिज के साथ नहीं जोड़ा जाता है। आगे देखते हैं, देश में सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम उत्पादन क्षेत्र मुंबई हाई है।
देश में सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम उत्पादन क्षेत्र कौन सा है? मुंबई हाई। लेकिन सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम उत्पादक गुजरात है। ध्यान रखें, दो अलग अलग बातें हैं। देश में सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम उत्पादन क्षेत्र मुंबई हाई है, लेकिन सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम का उत्पादक जो है वह गुजरात है। आगे बढ़ते हैं। यदि देश की कुल खनिज उत्पादन मूल्य को जोड़ा जाए तो सर्वाधिक खनिज उत्पादन मूल्य ईंधन खनिज का होता है। जितने भी प्रकार के खनिज हैं उनके अगर उत्पादन मूल्य को जोड़ दें तो सबसे अधिक जो मूल्य होगा वह ईंधन खनिज का होगा। और ईंधन खनिज में भी सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस का होता है। ध्यान रखें आप। अगला है, अपतटीय क्षेत्र के खनिज उत्पादन का मूल्य देश के किसी भी राज्य के खनिज उत्पादन मूल्य से अधिक होता है। अपतटीय क्षेत्र में जो खनिज खनिज का उत्पादन होता है और उसका जो मूल्य होता है वह देश के किसी भी राज्य के खनिज उत्पादन मूल्य से अधिक होता है। याद रखें आप। आगे बढ़ते हैं। अप अपतटीय क्षेत्र के बाद सर्वाधिक खनिज उत्पादक उड़ीसा राज्य है। उड़ीसा के बाद सबसे ज़्यादा दूसरे नंबर पर झारखंड है। देखें हमने क्या देखा कि सबसे अधिक सभी खनिजों में सबसे अधिक जो उत्पादन मूल्य होता है वह ईंधन खनिज का होता है। और ईंधन में भी किसका? पेट्रोल और नेचुरल गैस, प्राकृतिक गैस का। अपतटीय क्षेत्र के बाद सबसे ज़्यादा जो खनिज उत्पादक राज्य है वह उड़ीसा है और दूसरे नंबर पर झारखंड है। धात्विक खनिज के अंतर्गत देखा जाए तो सबसे ज़्यादा उत्पादन जो है लौह खनिज का होता है। धात्विक खनिज में, ईंधन खनिज में पेट्रोल एवं प्राकृतिक गैस का और धात्विक खनिज में सबसे ज़्यादा उत्पादन मूल्य जो है वह लौह खनिज का है। और हमारा देश लौह उत्पादन में पहले चौथे स्थान पर था, वर्तमान में यह दूसरे स्थान पर है। साथ ही हमारे देश के लोहे का सबसे बड़ा आयातक देश जो है जापान है। हमारे देश का सबसे बड़ा आयातक देश कौन है? जापान। आगे बढ़ते हैं। प्रत्येक खनिज जो है एक निश्चित चट्टानी संरचना में पाया जाता है।
उदाहरण के रूप में देखें, जैसे लोहा, मैंगनीज, तांबा, जस्ता, क्रोमियम, निकेल, सोना, चांदी धारवाड़ की चट्टानों में पाई जाती है। लोहा, मैंगनीज, तांबा, जस्ता, क्रोमियम, निकेल, सोना, चांदी धारवाड़ की चट्टान में पाया जाता है। हमसे पूछा जाता है कि सोना किस प्रकार की चट्टान में पाया जाता है, तो ध्यान रखें सोना धारवाड़ की चट्टानों में पाया जाता है। वहीं देखें चूना पत्थर, कोयला, बलुआ पत्थर, ये सब गोंडवाना में, गोंडवाना क्रम की चट्टान में पाया जाता है। और पेट्रोलियम जो है टर्शियरी चट्टान में पाया जाता है। पेट्रोलियम किस चट्टान में पाया जाता है? टर्शियरी चट्टान में। ध्यान रखें। आगे देखते हैं, हमारे देश का अधिकतर खनिज संसाधन प्रायद्वीपीय भारत के पठारी संरचना में पाया जाता है। देखें, प्रायद्वीपीय भारत के पठारी संरचना में हमारे देश का अधिकतर खनिज संसाधन पाया जाता है, जबकि उत्तर भारत का जो क्षेत्र है वह खनिज संसाधन के मामले में नगण्य है। देखिए, हमारे देश में अलग-अलग खनिज पेटियां हैं, जैसे कि गोंडवाना लैंड का हिस्सा, छोटा नागपुर खनिज पेटी सबसे समृद्ध पेटी है। सबसे समृद्ध खनिज खनिज पेटी कौन सी है? छोटा नागपुर खनिज पेटी। और छोटा नागपुर को भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है। भारत का रूर प्रदेश किसे कहते हैं? छोटा नागपुर को। और भारतीय खनिज का हृदय भी छोटा नागपुर को कहा जाता है। यहाँ देखें, खनिज का विभाजन किया गया है। खनिज का विभाजन देखिए, धात्विक खनिज, अधात्विक खनिज एवं ईंधन खनिज के रूप में किया गया है। धात्विक खनिज के अंतर्गत में लौह खनिज है और एक अलौह खनिज है। वहीं ईंधन खनिज के अंतर्गत कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, आणविक, यूरेनियम, ये सारे ईंधन खनिज हैं। और अधात्विक खनिज है कुछ, एक है अलौह खनिज, सीसा, जस्ता, तांबा, बॉक्साइट, प्लेटिनम, ये सब। और एक है लौह खनिज, मैंगनीज, निकेल, कोबाल्ट, ये सब। ये था हमारा खनिज संसाधन का अध्याय पहला। इसके बाद हम लोग धात्विक खनिज को पढ़ेंगे, इसमें जो भी टाइप आते हैं उनको देखेंगे, इनका भारत में विस्तार देखेंगे, उसके बाद अधात्विक खनिज देखेंगे। और यह जो ईंधन खनिज है काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसमें कई सारे प्रश्न बनते हैं और ये सारे पूछे जाते हैं, यूरेनियम खान के बारे में, पेट्रोलियम, कोयला इत्यादि के बारे में।
दोस्तों, अगर आपको यह लेक्चर पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। साथ ही कमेंट करें कि आप धात्विक खनिज पहले पढ़ना चाहेंगे या ईंधन खनिज को पहले पढ़ना चाहेंगे। धन्यवाद।